दोस्तों कैसा हो कि आपको एक रिक्वरी सॉफ्टवेर लगबग तीन जारों में कीमत का फ्री में मिल जाए और साथ में मौका मिले आपको एक गोप्रो कैमरा जीतने का तो ये दौनों हादा में लड़ू अली बात होगी तो अब एक केमपेंच चल रहा है जिसमें वंडर शेयर का रिक्वरेड जो सॉफ्टवेर है वो लगबग 45 डॉलर का आपको फ्री में मिलेगा और साथ में आप उसे कोई भी अपना पुराना फोटो जो आपके बहुत पुरानी मेमोरीज में हमारे डिलीट हो जाते है उनको अगर रिक्वर कराके और फेस्बुक पर शेयर कराते हो हैस्टेक के साथ में तो आप जीश सकते हो एक गोप्रो केमरा नवशकार दोस्तों मैं अब हमें नीवर अद्वाज आपका स्वाववित करता हूं मैं बिग गैडिस्मार्ट क्लास में चैनल पर मैं आपके लिए लि यहारी केमपन के बारे में जिसमें आप रिक्वरेट सॉफ्ट्वेर को तीस दिन के लिए तो आउनलोड कर सकते ही हैं साथ में आप जीश सकते हैं एक गोप्रो कैमरा अब यह कैसे करना है यह जल्दी से जान लेते हैं तो वंडर शेयर का जो रिक्वरेट सॉफ्वेर है व उसका जो प्रो वर्जन है वो इस्तेमाल कर सकते हैं तो आपको करना क्या है आपको जाना है इस वाले वैप पेज पर इसका लिंक में डिस्रिप्शन में दे दूँगा तो यहां पर आपको एक कैमपेंग दिखाए देगा शेयर यूर फोटो विन गोपरो और इसकी नीचे एक हैश्टेग मिलेगा रिगवरेट 8 तो अभी क्या हुआ है कि वंडर शेयर ने एक रिगवरेट 8 नाम का नया सौफ्ट्वेर लांच किया है जिसकी कैमपेंग यहां पर चल रही है और इसे अगर आप जोइन करते हैं और अपना कोई भी फोटो पुराना रिगवर करके उसे फेस्ट पर शेयर कराते हैं तो आप जीच सकते हैं एक गोप्रो कैमरा तो अब यह करना कैसे कीमध लगब 45 डॉलार लगब 3100 रूपए है वो आपको मिल जाएगी और यह काम करेगी आपकी 30 दिन तक तो आपको यहां पर एंटर करनी है अपनी इमेल आईडी और साथ म अपना नाम तो यहां पर हम email id एंटर कर देते हैं और यहां पर मैं नाम भी डाल देता हूं और इसे यहां से submit कर देता हूं तो आप देखें यहां पर एक message आपकी सामने लिखा हुआ आएगा congratulations the license in your mailbox अब आपको करना यह है आपको जो required software है वो यहां से download कर लेना है और अपनी email id को open कर लेना है तो आप देखेंगे मुझे mail मिल चुका है तो यहां पर आपके पास जो भी operating system है उन दौनों के लिए यहां पर license की दी गई है यहां पर आप देखें यह जो license की है वो windows के लिए है और यह जो license की है वो mac के लिए है अब यह जो license की है वो एक महीने तक काम करेगी और आप बड़े आराम से एक महीने तक कितना भी data से require करा सकते हैं तो यह सबसे पहली जीज़ा आपको फायदा हो गया अब यह license की आपको डालनी कहां पर है तो मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखे है require 8 यहाँ पर हमने install कर लिया है अपने system में और open भी कर लिया है अब जो हमें key और email id mail के माध्यम से मिली है उसको यहाँ पर यह जो चाबी जैसा icon है इस पर click करके आपको enter कर देना है जिससे यह software है वो 30 दिन के लिए आपके system में activate हो जाएगा और pro version में होगा अब आप इससे किसी भी जगह से किसी भी file को require करा सकते हैं आप recycle bin से करा सकते हैं crash computer अगर आपका हो गया है किसी वेज़े से तो करा सकते हैं desktop से कोई भी folder select करके या किसी भी जो भी आपकी drive हो hardest को वहां से भी आप करा सकते हैं फिलाल मैं अपनी pen drives अपनी कुछ पुरानी फाइलों को require कराने वाला हूँ तो यहाँ पर मैंने इसे select कर लिया है और इसे यहाँ से start कर दिया है अब यह कुछ second लगाएगा फाइलों को require कराने में तो आप मैं click करके देखता हूँ उन photos पर तो आप देखेंगे यहाँ पर जो photo है वो मुझे display हो रहे हैं और यह मेरी बेटी के काफी सारे पुराने photo है अगर मैं preview करके देखा हूँ तो आपको यह देखे यह जो photo है यह लगबग सन 2009 का है तो यह देखेंगे यह photo कितना प्यारा है अब इसे require बटन पर click करके हम require करा लेते हैं अपने paint drive में या किसी भी drive में तो यहाँ पर मैं इसे require करा लेता हूँ और यह photo मैंने restore कर लिया है त बस आपको करना क्या है इस photo को आपको facebook पे शेयर कराना है तो चलिए मैं facebook भी open कर लेता हूँ तो यहाँ पर यह मैंने facebook open कर लिया है आपको facebook पे जो photo upload कराते से मैं ध्यान में रखना है कि जो आप photo upload कराएंगे वह public होना चाहिए इसके बाद मैं यहाँ पर आपको hashtag लगाना ह तो बस इतना आपको करना है और एक महीने तको software का आपको फाइदा उठाना है आशाये दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को दूद स्काइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट करके बताईए कि ये जो कैमपेन है ये आपको कैसा लगा मैं हमेशा आपके लिए ऐस बने मातरों